हमारी आज की video book art of happiness पर है, जिसको दलाई लामा और हॉवर्ड कटलर ने लिखा है। Dalai Lama दुनिया के जाने माने spiritual लीडर हैं, जिनको इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। वो लोगों को खुश लाइफ देने के लिए गाइड करते हैं। वो peace, goodness, compassion, kindness, generosity और लव का सिंबल हैं। साथ ही जिनमें ग्रेट इंटेलिजेंस और अच्छी सेंस ऑफ ह्यूमर भी है। ये बुक हावर्ड कटलर ने लिखी है, जो एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट और साइकोथेरेपिस्ट हैं, जिन्होंने कुछ दिन तक Dalai Lama के साथ इंटरव्यू लिया। कटलर ने Dalai Lama से कुछ क्वेश्चन पूछे और उनके खुद के इश्यू पर भी क्वेश्चन रेज किए। ये बुक Dalai Lama ने खुद के इनर पीस, कामनेस और Happiness को कैसे अचीव किया है उस पर बेस्ड है। The art of happiness, सभी के एग्जिस्टेंस का पर्पस Happiness होता है, तो क्यों ना एक अनकंडीशनल हैप्पी मैन के रिफ्लेक्शन और प्रैक्टिकल एडवाइस से खुद को इंस्पायर करें, जिनका नाम है Dalai Lama. हावर्ड ने इस बुक को पांच पार्ट्स में बांटा है। ये Dalai Lama के जनरल थॉट्स, इंसान की वार्मथ और कंपैशन की जरूरत और टाइम के साथ ह्यूमन वर्क को बेटर करने में जो परेशानियां आती हैं उस पर ध्यान न देना, ये किताब उन सब चीजों के बारे में है। इसलिए ये एक कंप्रीहेंसिव मेडिटेशन है जो जनरल गाइड की तरह काम करती है कि कैसे इंसान को सभी के साथ जिनसे वो मिल रहे हैं उनसे रिलेशन इंप्रूव करने चाहिए। चाहे कुछ भी हो जाए फिर भी खुश रहने की एबिलिटी रखने वाले परफेक्ट एग्जाम्पल हैं Dalai Lama. गरीबी में पैदा होके वो तिब्बत के spiritual लीडर की एस्टीम पोजीशन तक पहुंचे। पंद्रह साल की उम्र में अपने देश से निकल गए और उन लोगों से उनका कट ऑफ हो गया जिनको उन्हें लीड करना था। इसके बावजूद उन्होंने सभी को कंफर्ट और नॉलेज देते हुए खुशी से ट्रैवल किया। सो दोस्तों, Dalai Lama के इस wisdom और लाइफ में हैप्पी रहने के सीक्रेट के लिए ये वीडियो एंड तक देखें। अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली सब्सक्राइब करें और फ्यूचर में आने वाली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना ना भूलें, जिसका लिंक नीचे दिया गया है। So let's begin. Part one, the purpose of life, the right to happiness. Happiness का अधिकार होना। Dalai Lama के लिए लाइफ का रियल पर्पस Happiness है और हम सब भी बेटर लाइफ को ढूंढ रहे हैं। वो कहते हैं अगर हम अपना दिमाग लगाएं तो हम इसको पा सकते हैं। वेस्टर्न वर्ल्ड में Happiness अभी भी ढूंढना एक कॉन्सेप्ट है जिसको ढूंढना मुश्किल है। ये एक मिस्ट्री ब्लेसिंग है जो आसमान से नीचे गिरी है। इन कंडीशंस में कैसे पॉसिबल है कि माइंड की एक्सरसाइज से आप Happiness को पा सकते हो? Dalai Lama का आंसर सिंपल होते हुए भी कंफ्यूज करता है, क्योंकि उनके लिए हर चीज अपने दिमाग की एक्सरसाइज से स्टार्ट होती है। मतलब जो चीजें खुशी की तरफ ले जाती हैं उनको उन चीजों से अलग रखना है जो दुख की तरफ ले जाती हैं। इसके बाद धीरे धीरे हम दुख वाली चीजों को खत्म कर लेते हैं और खुशी वाली चीजों को बढ़ा लेते हैं।
ऑथर का मानना है कि लाइफ का सबसे बड़ा पर्पस खुशी को ढूंढना है। ये तो क्लियर है कि कोई रिलीजन में बिलीव करता है, कोई नहीं करता। चाहे कोई किसी भी रिलीजन को मानता है, हम सभी लाइफ में कुछ अच्छा ढूंढ रहे हैं। तो Dalai Lama के हिसाब से हर एक मोशन Happiness की तरफ ले जाता है। उनका मानना है कि जो लोग खुश नहीं होते वो सेल्फ फोकस्ड, पीछे हटने वाले, आसानी से गुस्सा होने वाले और यहाँ तक कि अपोजिट हैं। दूसरी तरफ खुश लोग ज्यादा सोशल, फ्लेक्सिबल और क्रिएटिव होते हैं। अपनी लाइफ की फ्रस्ट्रेशन को अनहैप्पी लोगों से ज्यादा टॉलरेट करना जानते हैं। Dalai Lama Happiness को एक ऑब्जेक्टिव की तरह देखते हैं। लोग खुशी पाने के लिए गोल सेट करते हैं और उनको अचीव करने के लिए काम करते हैं। The source of happiness, happiness का सोर्स बाहर की चीजों से ज्यादा हमारी माइंड की सिचुएशन Happiness डिटरमाइन करती है। बिना ये सोचे कि हमारे साथ क्या होता है, चाहे वो सक्सेस हो या ट्रेजेडी, इस प्रोसेस को एडॉप्टेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सैलरी इंक्रीज होने के बाद एक्साइटमेंट और अच्छा मूड होता है, लेकिन एक टाइम के बाद ये एक्साइटमेंट फेड हो जाती है। इवन स्टडीज से ये पता चलता है कि Happiness जेनेटिक पर ही डिपेंड करती है। साइकोलॉजिस्ट का मानना है कि मेंटल फैक्टर्स पर काम करके हम अपनी Happiness बढ़ा सकते हैं, लेकिन ये सबसे ज्यादा हमारे एटीट्यूड पर डिपेंड करता है। हैप्पी रहना या अनहैप्पी रहना शायद ही पूरी तरह हमारी कंडीशन पर डिपेंड करता है, लेकिन सिचुएशन को लेकर हमारी परसेप्शन और जो हमारे पास है उसमें सेटिस्फाइड होने की एबिलिटी पर डिपेंड करता है। उन्होंने ये शेयर किया है कि वुमेन 32 साल की एज में रिटायर हो रही है, जिनका Happiness लेवल हाई है, लेकिन वो रिटायरमेंट से पहले ही अपनी Happiness के लेवल पर वापस चली जाती हैं। इस स्टोरी के कंपैरिजन में एक आदमी को बताया जाता है वो एचआईवी पॉजिटिव है, जो उसको Happiness के लोअर लेवल पर ले जाता है, लेकिन जल्दी ही वो लाइफ को अप्रिशिएट करना स्टार्ट कर देता है। बुक के ये दो एग्जाम्पल एक्सप्लेन करते हैं कि Happiness बाहर के फैक्टर से ज्यादा माइंड की सिचुएशन से डिटरमाइन होती है। लाइफ में हाई होना जैसे लॉटरी जीतना, लाइफ में लो होना जैसे कैंसर का पता चलना, हम इवेंचुअली बेसलाइन लेवल पर वापस आ जाते हैं। ये बेसलाइन इस बुक में डिस्क्राइब की गई है कि हम लाइफ में चेंजिंग न्यूज पर कैसे रिएक्ट करते हैं, तब भी फिर से हमारी लाइफ बेसलाइन तक पहुंच जाएगी। ये बुक बताती है कि हम कैसे इनकम और सक्सेस को कंपेयर करते हैं, जो अनहैप्पीनेस तक ले जाती है, लेकिन हमें इस बात का कंपैरिजन करने के लिए माइंड के इस सिचुएशन को फ्लिप करने की नीड है कि हमारे पास जो है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। Dalai Lama के अकॉर्डिंग अगर आपने मन में नेगेटिव थॉट्स रखे हैं और आपके अंदर गुस्सा है तो ये आपकी हेल्थ खराब करता है। ये Happiness को खराब करने का एक और फैक्टर है। हम Happiness के बारे में माइंड में एक सर्टेन सिचुएशन को लेकर पैदा होते हैं, लेकिन हम हर मोमेंट में खुश होकर अपनी इस सोच को बदल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम सेल्फ वर्थ के जरिए ज्यादा खुशी ढूंढ सकते हैं। Dalai Lama के according self worth affection, compassion और डिग्निटी का सोर्स है।
The spirit of comparison comparison की स्पिरिट कंपेयर करने की हमारी टेंडेंसी हमको स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस करती है। लाइफ में सेटिस्फाइड होना हमारे कंपैरिजन पॉइंट पर डिपेंड करता है जिनको हमने अडॉप्ट किया हुआ है। Dalai Lama एक्सप्लेन करते हैं कि बुद्धिज्म में फुलफिलमेंट चार फैक्टर्स पर बेस्ड है। इंडिविजुअल Happiness को ढूँढने के ये चार factors wealth, material satisfaction, spirituality और अवेकनिंग है। वो मटेरियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से बताते हैं कि एक अच्छी health, material comfort, financial ease, एक फ्रेंड सर्कल, अफेक्शन और ट्रस्ट का रिलेशनशिप लाइफ को एंजॉय करने और खुश रहने के लिए इंपॉर्टेंट माना जाता है। लेकिन उनके लिए लाइफ को एंजॉय करना और पूरे तरीके से जीने का सीक्रेट है माइंड की सिचुएशन। अगर हम इनर डिसिप्लिन में लैक करते हैं जो पीस ऑफ माइंड देता है तो हम कभी खुशी को नहीं पा सकते। दूसरे हाथ पर अगर आपके पास मटेरियलिस्टिक चीजें नहीं हैं जो आपको लगता है खुशी देंगी, लेकिन आपके पास इनर पीस है, तो कोई आपको ऐसी जिंदगी जीने से नहीं रोक सकता जो खुशियों से भरी होगी। Happiness वर्सेस प्लेजर। यहाँ Dalai Lama हमारे साथ अपनी टिप शेयर करते हैं कि Happiness और प्लेजर को सेम नहीं समझना चाहिए और डेंजरस प्लेजर से बचना चाहिए। हर किसी डिसीजन लेने से पहले एक क्वेश्चन पूछना चाहिए, क्या इसमें मुझे खुशी मिलेगी? हमें ये डिसाइड करना आना चाहिए कि कौन सी चीज हमको Happiness देगी या सिर्फ प्लेजर देगी। सेटिस्फैक्शन पाने के लिए नेगेटिव पॉजिटिव एक्शंस पर डील करते समय हमको पॉजिटिव और नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस को भी ध्यान रखना है। हमें खुद से पूछना चाहिए कि कोई भी काम या ऑब्जेक्ट हमको Happiness देगा या प्लेजर देगा। Training the mind for happiness, mind को Happiness के लिए ट्रेन करना। यहाँ ऑथर कहते हैं कि फर्स्ट स्टेप सीखना है कि अपने थॉट्स और इमोशन को पहचानना, जिससे आपको ये समझ आए कि कौन सा थॉट बेनिफिशियल है और कौन सा हार्मफुल है। ऑथर का कहना है कि आप ऐसी चीजों को अवॉइड करने की कोशिश करें जो आपको लगता है कि वो अपनी तरफ खींचेगी, लेकिन वो आपके लिए अच्छी नहीं है। The path of happiness. हमारा माइंड हजारों थॉट्स और स्टेट ऑफ माइंड को कैरी करता है। उनमें से कुछ बहुत काम के होते हैं जिन्हें यूज और मेंटेन करना चाहिए। बाकी थॉट्स नेगेटिव होते हैं जिनको रिमूव करना चाहिए। रोड टू Happiness का पहला कदम है ये सीखना कि नेगेटिव इमोशंस और बिहेवियर्स हमारे लिए हार्मफुल होते हैं और पॉजिटिव इमोशंस हमारे लिए बेनिफिशियल होते हैं। मेंटल डिसिप्लिन। Happiness तक पहुँचने के लिए एक पॉजिटिव मेंटल स्टेज को आइडेंटिफाई करना चाहिए और नेगेटिव थॉट्स को रिमूव करना चाहिए। अगर रेसिपी इतनी सिंपल है तो लोग दुखी क्यों रहते हैं? क्योंकि चेंजेस टाइम लेते हैं और ये एक जेन्युइन लर्निंग प्रोसेस है। Reclaiming our inner state of happiness, हमारी अंदर की नेचुरल Happiness को दोबारा पाना। खुश रहने की एबिलिटी सभी के नेचर में होती है। Happiness लव, अफेक्शन, क्लोजनेस और कंपैशन के थ्रू आती है। न सिर्फ ह्यूमंस में खुश रहने की कैपेसिटी है, बल्कि Dalai Lama का मानना है कि सभी ह्यूमंस में एक नेचुरल जेंटल क्वालिटी होती है। Dalai Lama इसको बुद्धा नेचर कहते हैं, जो बुद्धिस्ट थॉट से आया है। मतलब जेंटलनेस सिर्फ रिलीजन से इफेक्ट नहीं होती, बल्कि डेली लाइफ से भी इफेक्ट होती है। जेंटलनेस के साथ एग्रेशन आता है, जबकि लोगों का मानना है अग्रेशन सबसे रूल करने वाला बिहेवियर है। लेकिन Dalai Lama का कहना है कि एंगर, वॉयलेंस, एग्रेशन बढ़ता है, लेकिन वो सेकेंडरी लेवल पर होता है। मतलब ये तब बढ़ता है जब हम लव और अफेक्शन को अचीव करने में फेल हो जाते हैं। अग्रेशन बढ़ सकता है, लेकिन हमारा बेसिक नेचर जेंटलनेस ही है। दूसरों की हेल्प करना हमारा फंडामेंटल नेचर है। इससे पता चलता है कि ह्यूमंस दूसरों की हेल्प करने के लिए और उनको खुशियां देने के लिए प्रोग्राम्ड हैं। दूसरों के साथ और खुद के साथ शांति बनाए रखना ही Happiness है और इस Happiness को मेडिटेशन और दूसरों को सर्व करके पाया जा सकता है। Dalai Lama का कहना है कि टेंशन क्रिएट करना पर्पस नहीं है, बल्कि पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट करना है। ये हमारी लाइफ को मीनिंग देता है, जिससे ओवरऑल Happiness मिलती है। ये पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्लोजनेस और कंपैशन के थ्रू ढूंढ सकते हैं। Meditation on the purpose of life, life के पर्पस पर ध्यान देना। हमें खुद के डिसीजन लेने में ये बात याद रखनी होगी कि टाइम बहुत जल्दी जल्दी पास हो रहा है और हमें खुद से चेक करना चाहिए और पूछना चाहिए कि जितना टाइम हमें अलॉट हुआ है उसका हम प्रॉपर यूज कर रहे हैं। हर एक मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर फ्यूचर कोई गारंटी नहीं देता, फिर भी हमारी डेली एग्जिस्टेंस में एक होप होती है। ये हमारी होप पर डिपेंड करता है जो हम फ्यूचर के लिए बिल्ड करते हैं। हमको सोचना चाहिए कि कौन सी चीजें जेन्युइनली वैल्यू करती हैं, क्या चीज हमारी जिंदगी को मीनिंग देती है और हमको प्रॉपरली अपनी प्रायोरिटीज को दोबारा अरेंज करना चाहिए। Part two, human warmth and compassion. Human की वार्मथ और compassion, a new model for intimacy. Dalai Lama कहते हैं कि कंपैशन और इंटीमेसी दो बहुत स्ट्रॉन्ग इमोशन होते हैं जो एक इंसान अचीव कर सकता है। इन इमोशंस को पूरी तरह से अपने अंदर ढूंढ पाना पॉसिबल है। हम कॉन्स्टेंटली दूसरों में कंपैशन और इंटीमेसी को सर्च कर रहे हैं। किसी दूसरे को अप्रोच करने के लिए पॉजिटिव एटीट्यूड की नीड है और एक ओपन और फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट करने की नीड है। दूसरे के साथ ओपन और फ्रेंडली होने से कंपैशनेट होने में हेल्प मिलती है। ये इंटीमेसी मॉडल दूसरों के साथ, फैमिली, फ्रेंड्स और इवन स्ट्रेंजर्स के साथ ओपन होने की विलिंगनेस पर बेस्ड है। जब हम खुद को अपने आसपास की दुनिया में ओपन करते हैं तो ये किसी न्यू पर्सन के साथ स्पेशल बॉन्ड क्रिएट करने में हेल्प करता है या किसी रिलेशनशिप को बिल्ड करता है जो हमारे पास ऑलरेडी है। Expanding our definition of intimacy, intimation की डेफिनेशन को एक्सपैंड करना। दूसरों से अलग होने का डर ह्यूमैनिटी का सबसे डीप फियर है। रिसर्चर ने ये डिस्कवर किया है कि जिन इंडिविजुअल्स के आसपास लोग होते हैं वो सिंपैथी और अफेक्शन पाते हैं, इसलिए हेल्थ प्रॉब्लम्स में ज्यादा सर्वाइव करते हैं और कम बीमार पड़ते हैं। इंटीमेसी फिजिकल और मोरल दोनों को ठीक रखती है। Dalai Lama के लिए इंटीमेसी Happiness का एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। Deepening our connection to others, दूसरों के साथ अपना रिलेशन और भी गहरा करना।
हावर्ड Dalai Lama से लोगों के बीच रिलेशनशिप और कनेक्शन के बारे में एक क्वेश्चन पूछते हैं कि दूसरों से कनेक्ट करने का सबसे इफेक्टिव और मीनिंगफुल तरीका क्या है। Dalai Lama कहते हैं कि यहाँ सभी प्रॉब्लम्स का कोई एग्जैक्ट फॉर्मूला नहीं है। Dalai Lama ये बिलीव करते हैं कि एम्पैथी एक ऐसी चाबी है जो लोगों को कनेक्शन में ज्यादा वार्मथ और कंपैशन लाती है। वो सोचते हैं कि दूसरों की जगह पर खुद को रख कर देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी देखना कि हम उस सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करेंगे। कंपैशन शो करने के लिए दूसरों के बैकग्राउंड को समझने की कोशिश करनी चाहिए। Dalai Lama सिर्फ दूसरों की केयर करना रेफर नहीं करते, बल्कि वो रिलेशनशिप को बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं और उनको दो तरीकों से एक दूसरे से अलग बताते हैं। पहला, जब आप किसी के साथ वेल्थ, पावर और पोजीशन की वजह से रहते हैं और जब ये सब चीजें खो जाती हैं तो एक रिलेशनशिप नॉर्मली खत्म हो जाती है। दूसरा तरीका इंसान की सच्ची और स्पिरिचुअल फीलिंग्स पर बेस्ड होता है। Dalai Lama ने सेक्सुअल रिलेशनशिप के बारे में भी बात की है कि बिना रिस्पेक्ट के सेक्सुअल रिलेशनशिप सिर्फ एक टेम्परेरी सेटिस्फैक्शन होती है। दूसरे लोगों के साथ सिंपैथी दिखाने की बेस्ट अप्रोच है उनके साथ बेसिक कॉमन पॉइंट शेयर करना, उस एनवायरनमेंट को समझना जिसमें हम इंसान से मिले हैं और इंसान के पास को समझना। ओपन माइंड और ऑनेस्टी यूजफुल क्वालिटीज होती हैं। Clarify the foundation of relationship. Relationship की फाउंडेशंस को क्लियर करना। जब हम रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश करते हैं तो पहला स्टेप रिलेशनशिप के नेचर पर फोकस करने की नीड होती है कि वो किस चीज पर बेस्ड है। यहाँ बहुत तरीके से रिलेशनशिप होते हैं। रिलेशनशिप पावर और सक्सेस पर बेस्ड होती है। फ्रेंडशिप तब तक ही रहती है जब तक वेल्थ और सोशल पोजीशन कंटिन्यू रहती है। ऑथेंटिक फ्रेंडशिप अफेक्शन और जेन्युइन इमोशन पर बेस्ड होती है। ये एक इंसान के जेन्युइन इमोशंस, पास रहने की फीलिंग्स जो शेयरिंग और कम्युनिकेशन को आपस में जोड़ती है। अगर आप रियल में एक रिवॉर्डिंग रिलेशनशिप बिल्ड करने का ट्राई कर रहे हैं तो इसका सबसे बेस्ट वे है दूसरे इंसान के नेचर को पहचानना होता है और उसके साथ रेपो बिल्ड करना होता है। The value and benefits of compassion. Compassion की वैल्यू और फायदे। कंपैशन को डिफाइन करना। Dalai Lama ने कंपैशन को नॉन वायलेंट, नॉन हार्म और non aggressive state of mind की तरह डिफाइन किया है। कंपैशन की फीलिंग को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, कंपैशन अटैचमेंट से जुड़ा होता है। खाली इस तरीके का कंपैशन यूज करना अनफेयर और अनस्टेबल होता है, जो ऐसे इमोशनल अटैचमेंट को जन्म देता है जो बिल्कुल अच्छे नहीं होते। दूसरे कंपैशन जेन्युइन होते हैं जो अपने मेंटल प्रोजेक्शन पर बेस्ड ना होकर दूसरों के फंडामेंटल राइट पर बेस्ड होते हैं। दूसरों का दर्द समझना और उनको एक्सेप्ट करने से इंसान के साथ कनेक्ट बनता है और दूसरों तक पहुंचने की विल देता है। खुद जब ऐसे राइट्स के साथ जुड़े होते हैं तो लव कंपैशन जनरेट होता है। जेन्युइन कंपैशन का यूज करने से स्पेशल कनेक्शन बनता है जो आप अटैचमेंट से, कंपैशन से अचीव नहीं कर सकते।
Part three, transforming sufferings, facing suffering, challenges और बीमारी को फेस करना। Dalai Lama उन लोगों के बारे में बात करते हैं जो किसी ना किसी वजह से दुखी हैं, इसलिए उनका कहना है कि हमको अपनी लाइफ में कुछ भी बुरा जैसे डेथ और ऐसे ही ट्रॉमेटिक पेन होने से पहले खुद को प्रिपेयर कर लेना चाहिए। उनका कहना है कि अगर आप खुद को प्रिपेयर करते हैं तो आपको पता होगा कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। वो कहते हैं कि कुछ पॉइंट्स पर सभी को ट्रॉमेटिक सिचुएशन फेस करनी पड़ती है, हालाँकि अगर उस सिचुएशन को नेचुरली देखें तो आप लाइफ खुशी से जी सकते हैं। उनका मानना है कि अगर आप अपनी बीमारी को एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसको फेस करते हैं तो आप अपने बैड टाइम से जल्दी ओवरकम कर लेंगे, बजाय कि सिर्फ ये कहते रहना कि सब ठीक है। कोई भी दर्द से बच नहीं सकता, ये तो लाइफ का पार्ट होता है। इसके अलावा पेन, सफरिंग, डिससेटिस्फैक्शन का रीजन कॉमन है, जबकि कंपैरिजन करें तो जॉय और हैप्पीनेस की अपॉर्चुनिटीज बहुत कम होती हैं। जितनी जल्दी आप अपनी सफरिंग को फेस कर लेते हो, आप खुद को उस प्रॉब्लम की डेप्थ और नेचर समझने में लगा लेते हो। प्रॉब्लम को इग्नोर नहीं करना चाहिए, बजाय उनका सामना करना चाहिए। खुद को सफरिंग से बचाना पॉसिबल है। कॉज को रिमूव करने से हम फ्री हो जाते हैं। बुद्धिस्ट सोच के अकॉर्डिंग इग्नोरेंस, क्रेविंग और हेट ही सफरिंग का रीजन है। लेकिन कोई बड़े लॉस से कैसे डील कर सकता है, जैसे कि अपने बच्चों को खो देना, अपने लव्ड वंस जिनको आपने खो दिया है उनको याद करने का बेस्ट तरीका ये है कि उनकी मेमोरीज को प्रिजर्व करके रखना। इंसान को याद करने के लिए जरूरी है उसकी विशेष को पूरा करना। उन लोगों के बारे में सोचना जिन्होंने सेम लॉस या उससे भी बड़ा लॉस अपनी जिंदगी में देखा है। इससे आपको बेटर फील होगा और आप कम आइसोलेटेड फील करेंगे। सेल्फ क्रिएटेड सफरिंग्स, खुद से क्रिएट की गई सफरिंग्स। Dalai Lama का कहना है कि कुछ सफरिंग नेचुरल होती हैं और कुछ सेल्फ मेड होती हैं। एग्जाम्पल के लिए हम सफरिंग को कैसे एक्सेप्ट नहीं करते हैं, यही लाइफ का एक पार्ट है, जैसे खुद एक विक्टिम बन जाते हैं और दूसरों को अपनी प्रॉब्लम्स के लिए ब्लेम करते हैं। ये सब चीजें ही लाइफ को खराब करती हैं। ऑथर Dalai Lama से पूछते हैं कि हम अपनी लाइफ में सफरिंग को कैसे बढ़ावा देते हैं, तो Dalai Lama आंसर करते हैं कि हम कई तरीकों से अपनी खुद की सफरिंग बढ़ा लेते हैं। ऑल्दो जनरली हमको मेंटल और इमोशंस फीलिंग्स नेचुरली आती हैं और हमारा खुद का नेगेटिव इमोशन के साथ अलाइनमेंट उन्हें और भी ज्यादा बेकार बना देता है। ऑनेस्टी से खुद की गलतियों को रिकॉग्नाइज करना, जिससे आप खुद को और अपनी मिस्टेक्स को करेक्ट करें। चेंज होने से खुद को रोकना। हमें गिल्ट तब होती है जब हम गलती करते हैं और जिसको ठीक नहीं किया जा सकता और खुद को ये सोचकर टॉर्चर करते हैं कि वो प्रॉब्लम परमानेंट रहेंगी। लाइफ का मतलब है चेंज। इस फैक्ट को हम जितना ज्यादा मानने से इनकार करते हैं उतना ही हम नेचुरल चेंजेस को होने से रोकते हैं और अपनी सफरिंग्स बढ़ाते हैं। ये मानना कि चेंजेस जरूरी हैं, ये हमारी लाइफ को आसान बना देगा।
शिफ्ट करने की पॉसिबिलिटी। अपने विजन को शिफ्ट करने की प्रैक्टिस से हम कुछ अच्छे और कुछ बुरे एक्सपीरियंस एक्वायर करेंगे। ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि हर इवेंट्स के बहुत सारे फैक्ट्स होते हैं और एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। छोटे से ऑब्स्टेकल से भी हमारा विजन हिल जाता है और सारा ध्यान कंसर्न्स पर चला जाता है। हमको ये एडमिट करना होगा कि हमारी नेगेटिव विजन हमारे खुद के मेंटल सिचुएशन से होता है, ना कि खुद के नेचर से होता है। अपने एनिमी को अलग तरीके से देखना। एनिमी एक क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। लव और कंपैशन को पूरी तरह से पाने के लिए पेशेंस और टॉलरेंस को प्रैक्टिस करना जरूरी है। इसलिए हमें दुश्मन की नफरत को अपॉर्चुनिटी समझना चाहिए, जिससे खुद का पेशेंस और टॉलरेंस मजबूत हो जाए और एनिमीज को ढंग से ट्रीट करना, क्योंकि वो हमको मैच्योर होने की अपॉर्चुनिटी भी ऑफर करता है। फ्लेक्सिबल माइंड। माइंड की फ्लेक्सिबिलिटी चेंज के पर्सपेक्टिव को हमारे विजन और हमारे न्यू पॉइंट ऑफ व्यू को बढ़ाने के लिए नरिश करता है। हमेशा अपने माइंड को ओपन रखें, ये हमें यूनिवर्स को हैप्पीनेस से देखने की एबिलिटी देता है और हमारी छोटी सी दुनिया लाइफ में क्या इंपॉर्टेंट है और क्या नहीं, इसके बीच डिफरेंस सिखाती है। फ्लेक्सिबल माइंड की इंपॉर्टेंस। माइंड की फ्लेक्सिबिलिटी और अपना पॉइंट ऑफ व्यू को चेंज करने की एबिलिटी का आपस में म्यूचुअल रिलेशन होता है। एक फ्लेक्सिबल माइंड प्रॉब्लम को अलग-अलग एंगल से एड्रेस करता है। एवोल्यूशन प्रोसेस में जो सबसे ज्यादा चेंजेस को अडॉप्ट कर पाया वही सरवाइव कर पाया है। आजकल की लाइफ अनएक्सपेक्टेड चेंजेस से भरी है जो अचानक से आते हैं और वायलेट होते हैं। Finding meaning in pain and sufferings. Pain और सफरिंग में मीनिंग ढूंढना। सफरिंग में मीनिंग ढूंढना डार्केस्ट प्रॉब्लम को डील करने का एक पावरफुल टूल है, लेकिन ये इजी नहीं है। जब सब गलत होता है तब हम कहते हैं कि मैं ही क्यों। तभी हमें सफरिंग में छुपी हुई सेंस को देखना चाहिए जब सब अच्छा जा रहा होता है। इसलिए हमारे पास बेनिफिट लेने के बेस्ट पॉसिबल चांसेस होते हैं। सफरिंग हमको मजबूत और टफ बनाती है। फिजिकल पेन को फेस करना। पेन एक रिमार्केबल, कॉम्प्लेक्स और बायोलॉजिकल मैकेनिज्म है जो हमको बॉडी में होने वाले डैमेज प्रोटेक्ट करता है। मेंटल पॉस्चर पेन को देखने और सहने की एबिलिटी को इफेक्ट करता है। हम अपने पेन को सफरिंग में मेंटली कन्वर्ट कर लेते हैं। इसको रिड्यूस करने के लिए हमें ये डिफरेंस करना होगा कि पेन की वजह से है या सिंपली हमारे सोचने की वजह से। Fear, anger, guilt, loneliness, despair emotional reaction होते हैं जो पेन को बढ़ा देते हैं। Part four, overcoming obstacles, bringing about change, change को लाना। जब Dalai Lama से पूछा कि नेगेटिव माइंड को पॉजिटिव माइंड में शिफ्ट करने के लिए कौन सी अप्रोच चाहिए, इसमें Dalai Lama ने रिप्लाई किया, खुद में पॉजिटिव चेंज लाने के लिए क्या सिर्फ लर्निंग फर्स्ट स्टेप है? यहाँ अलग फैक्टर भी है जैसे कन्विक्शन, डिटर्मिनेशन, एक्शन और एफर्ट। तो अगला स्टेप कन्विक्शन को डेवलप करना है। लर्निंग और एजुकेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चेंज होने की कन्विक्शन में हेल्प करता है और एक इंसान की कमिटमेंट को बढ़ाता है। ये कन्विक्शन फिर डिटर्मिनेशन में चेंज होती है, उसके बाद डिटर्मिनेशन एक्शन में बदल जाती है। यही फाइनल एफर्ट क्रिटिकल होता है। Dalai Lama के अकॉर्डिंग चेंजेस का प्रोसेस कुछ स्टेप्स के थ्रू चलता है, जैसे लर्निंग, डिटर्मिनेशन, एक्शन और एफर्ट।
फॉर एग्जाम्पल, अगर आप स्मोकिंग क्विट का ट्राई कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले स्मोकिंग से होने वाले बुरे और हार्मफुल इफेक्ट को पता होना जरूरी है। आपको इसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। एग्जाम्पल के लिए स्मोकिंग के हार्मफुल इफेक्ट को पब्लिक एजुकेशन और अवेयरनेस को बढ़ाना होगा जब तक आपको स्मोकिंग के हार्मफुल इफेक्ट के बारे में कन्विक्शन ना हो। इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव तक पहुंचने के लिए सेंस ऑफ अर्जेंसी की एलिमेंट है और ये इनक्रेडिबल एनर्जी दे सकता है। भले ही हम ये रियलाइज कर लें कि हर मोमेंट प्रीशियस है और टाइम का बेस्ट यूज करना चाहिए, तब भी हम लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस क्यों नहीं करते? क्योंकि हम सब लोगों को चीजों को सर्टेन तरीके से करने की आदत है, उस तरीके से जो हमको पसंद है, जो हमको पता है, क्योंकि हम सब बहुत पैम्पर्ड हैं। सक्सेस होने के लिए हमें एफर्ट्स कम नहीं करने चाहिए। ये चीज समझनी चाहिए कि चेंजेस रातों रात नहीं होते। अगर कुछ लोगों को लगता है कि नेगेटिव इमोशन जैसे हेट, एंगर और एनवी सब ह्यूमन के नेचुरल पार्ट्स हैं, इसलिए हमारी मेंटल स्टेट को चेंज करने का कोई तरीका नहीं है। Dalai Lama यहाँ एकदम क्लियर है कि वो लोग गलत हैं। ह्यूमन बीइंग का जन्म इग्नोरेंस की परफेक्ट नेचुरल स्टेट में हुआ है और जैसे हम ग्रो हुए हैं, लर्निंग और एजुकेशन का थैंक कि हम इग्नोरेंस को पीछे छोड़ने और नॉलेज को पाने के लायक हैं। Dealing with anger and hatred, गुस्से और हेट को डील करना। सभी नेगेटिव पॉइंट्स हैप्पीनेस के लिए बैरियर होती हैं। कंपैशन और दूसरों की हेल्प करने वाले लोगों की सबसे इंपॉर्टेंट बैरियर एंगर और दुश्मनी होती है। वो बीमारी बन सकती है, स्टडीज के हिसाब से डेथ भी हो सकती है और कामनेस खत्म हो जाती है। यहाँ दो तरह के एंगर होते हैं। पहला वाला एंगर किसी पर्टिकुलर और स्पेशल मोटिवेशन की वजह से हो सकता है, जो कि पॉजिटिव भी हो सकता है। एक तरह की एनर्जी क्रिएट करके ये हमको बिना किसी डिले के एक्ट करने के लिए फोर्स कर सकता है, लेकिन ये ब्लाइंड एनर्जी है जिसका आउटकम अनसर्टेन है, वो डिस्ट्रक्टिव या कंस्ट्रक्टिव कुछ भी हो सकता है। ये जो जनरल नाराजगी और नफरत की ओर ले जाता है, इसे पॉजिटिव कुछ भी नहीं हो सकता। हेट कुछ भी बेनिफिट प्रोड्यूस नहीं करता। एंगर और हेट को इरेज करना ही सिर्फ इनफ नहीं है, हमें पेशेंस और टॉलरेंस को भी एक्टिवली बढ़ाना होगा। ऐसे नेगेटिव इमोशन से लड़ने के लिए एंथुजियाज्म और स्ट्रॉन्ग डिजायर की जरूरत होती है। हेट एक इंडिविजुअल को रिपल्सिव बनाता है और फिजिकली भी वो इंसान डिफॉर्म्ड और अगली दिखने लगता है। हेट से नीड भाग जाती है, खाना कम हो जाता है और टेंशन बढ़ती है। हेट से सिर्फ डिस्ट्रॉय होते हैं, इसलिए उसको खुद पर हावी नहीं होने देना चाहिए। इस वेस्टर्न वर्ल्ड में खुद के गलत होने पर पेशेंस और टॉलरेंस से रिएक्ट करना वीक समझा जाता है। Dalai Lama का कहना है कि इस तरीके से रिएक्ट करना एक स्ट्रॉन्ग और डिसिप्लिन्ड माइंड का सिंबल है। इम्पेशेंट होना जरूरी नहीं कि बुरा होता है, ये एक्शन को एनकरेज करता है ताकि काम हो सके।
ज्यादा पेशेंस भी आपको स्लो डाउन करेगा। Dealing with anxiety and building self esteem, anxiety को डील करना और सेल्फ एस्टीम को बिल्ड करना। ह्यूमन ब्रेन एक एलाबोरेट सिस्टम से भरा होता है जिसमें फियर और वरी ऑलरेडी रजिस्टर होते हैं। हमें पता चल जाता है हम जब डेंजर को फेस करते हैं, लेकिन ज्यादा चिंता और एंजाइटी आपके ऊपर मेंटली और फिजिकली बुरा इफेक्ट करते हैं। एंजाइटी जजमेंट को बिगाड़ सकती है, चिड़चिड़ेपन को बढ़ाती है और इफेक्टिवनेस को रोकती है। ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम को भी बढ़ाती है। एंजाइटी के होने पर Dalai Lama ने कुछ थॉट्स बताए हैं। अगर सिचुएशन और प्रॉब्लम्स ऐसे हैं जिनको ठीक नहीं किया जा सकता तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। चिंता करने से ज्यादा प्रॉब्लम को सॉल्व करने में ज्यादा एनर्जी लगानी चाहिए। अगर कोई तरीका नहीं निकलता, कोई सॉल्यूशन नहीं निकलता, तो कोई टेंशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस केस में आप उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। ऑनेस्टी बैड ओपिनियंस को मारती है और सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाती है। सेल्फ कॉन्फिडेंस में कमी होने से हम अपने एफर्ट्स को आगे बढ़ने से रोकते हैं और ज्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंस भी उतना ही खतरनाक है। लेकिन हम सेल्फ कॉन्फिडेंस और एरोगेंस के बीच कैसे डिफरेंस कर सकते हैं, ये इजी नहीं है। ये कहना कि जनरली सेल्फ सेटिस्फैक्शन और एरोगेंस में नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, जब healthy self confidence positive results देता है। उन सभी डिसिप्लिन के बारे में सोचना जिनकी आपको नॉलेज नहीं है, उन सब एरियाज को समझना जो आपने इग्नोर किए हैं और उसके लिए आप खुद पर कम प्राउड करेंगे। जितने आप ऑनेस्ट होते हैं उतने ही आप ओपन होंगे और उतना आपको कम डर लगेगा, क्योंकि ये सोचकर कि दूसरों की आंखों में आपकी क्या इमेज बन रही है, इसकी कभी एंजाइटी फील नहीं होगी। आपका खुद की सेल्फ वर्थ की कॉन्शियसनेस को डाउट और कम सेल्फ कॉन्फिडेंस से लड़ने का हथियार बनाया जा सकता है। जिन लोगों के पास अपनी एक्यूरेट और रियल पिक्चर होती है वो खुद को ज्यादा पसंद करते हैं, ज्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं। Part five, closing reflection on living spiritual life, basic spiritual values. यहाँ Dalai Lama अपनी लाइफ की डेफिनेशन को फाइनल टच देते हैं, जो है spiritual डायमेंशन। रिसेंट स्टडी से ये पता चला है कि फेथ Happiness में कंट्रीब्यूट करता है और जिन लोगों के पास spiritual नॉलेज है और फेथ है तो कंफर्म है कि वो नास्तिकों के मुकाबले ज्यादा खुश रहते हैं। Dalai Lama ने सेकंड लेवल की स्पिरिचुअलिटी को समझा है जो पहले से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो है एलिमेंट्री स्पिरिचुअलिटी। ये इंसान की इंपॉर्टेंट क्वालिटीज होती हैं, गुडनेस, काइंडनेस, कंपैशन और दूसरे के लिए कंसर्न रहना। सच्ची स्पिरिचुअलिटी एक मेंटल एटीट्यूड है जो हम किसी भी टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारा किसी को इंसल्ट करने का मन है तो हमको इससे बचना चाहिए और ऐसा करने से खुद को रोकना चाहिए। सेम वे, अगर अपना काम लूज करने ही वाले हैं तो हमको अटेंटिव होकर ये डिसीजन लेना चाहिए कि नहीं, ये सही तरीका नहीं है। इंटरनल डिसिप्लिन spiritual लाइफ का बेसिक है और ये Happiness को ढूंढने का मेथड है। इंटरनल डिसिप्लिन को प्रैक्टिस करने में मेडिटेशन इंक्लूड है जो स्टेबिलिटी ऑफर करती है और आप शांति की स्टेज अचीव करते हैं।
Art of happiness happiness के रूल का एक क्लियर इवन समटाइम रिपीटेटिव तरीके से प्रेजेंट करता है। Dalai Lama हमको Happiness की सिंपल रेसिपी ऑफर करते हैं, अपने पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड को मेंटेन करना और नेगेटिव इमोशंस को रिमूव करना, अपने माइंड को गुडनेस, काइंडनेस, कंपैशन और दूसरों के लिए रिस्पेक्ट की एक्सरसाइज करके हम Happiness की फाउंडेशन ढूंढ लेते हैं। ये बुक हमें अपने डिसीजन को चेंज करने और अपनी न्यू लाइफ सेट करने के लिए गाइड करती है। Happiness एक आर्ट है जिसको हम अपने ओपन माइंड के थ्रू डेली डेवलप करते हैं और यही Dalai Lama हमको इस बुक में सिखा रहे हैं। थैंक यू दोस्तों, अगर ये बुक आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप चाहते हैं कि हम आपकी किसी बुक को रिव्यू करें या समरी दें तो प्लीज हमें बताए गए ईमेल एड्रेस पर ईमेल करें। और अगर आप इस बुक को खरीदना चाहते हैं तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। थैंक यू दोस्तों, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।